नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। हैदराबाद मामले को लेकर देश में सभी लोगों को गुस्सा था, आक्रोश जता रहे थे लोग। तो वहीं आपको बता दें कि जो आरोपी हैं वो पुलिस एनकाउंटर में आज सुबह मारे गए। लेकिन आपको बता दें कि जैसे ही शुक्रवार सुबह तेलंगाना के पशु चिकित्सक के साथ दुष्कर्म और उनकी हत्या के आरोपी के मारे जाने की खबर फैली, तो इन सब में उनके साथ hyderabad police VC Sajjanar justice for Disha भी ट्रेंड होने लगा। इनमें एक नाम खास था और वो है vc sajjanar का, जिन्हें एक एनकाउंटर स्पेशलिस्ट के रूप में भी जाना जाता है। बताएंगे आपको कि आखिर ये है कौन। बता दें आपको कि जिस तरह से लोगों में आक्रोश था, लोग इसके लिए जल्द से जल्द सज़ा की मांग कर रहे थे, फांसी की सज़ा की मांग कर रहे थे। तो वहीं जैसे ही एनकाउंटर का जो एनकाउंटर की खबर जैसे ही फैली, उसके बाद से लोगों में कहीं ना कहीं कुछ लोगों ने इसका समर्थन किया, खुशी जताई, लेकिन कुछ लोग जो है इनके विरोध भी गए। जैसे बीजेपी नेता मेनका गांधी का कहना है, मेनका गांधी भी इसके विरोध गई और इसी के साथ ही ओवैसी ने भी इसके खिलाफ ही कहा। लेकिन कहीं ना कहीं देश में कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने इसका समर्थन किया और कई लोगों ने इसका जश्न में भी मनाया। जिस तरह से आरोपियों का इनकाउंटर किया गया, उस तरह से कई लोगों ने इस इसके लिए खुशी भी जाहिर की। बता दें आपको कि इन सब के बीच में जो एक शख्स है जिनकी चर्चाएं हो रही हैं, वो है vc sajjanar. अब vc sajjanar है कौन? बता दें आपको कि vc sajjanar जो है वो एनकाउंटर स्पेशलिस्ट के रूप में भी जाने जाते हैं। 1996 बैच के एक आईपीएस अधिकारी सज्जनार ने 2008 में एक एसिड हमले के मामले के तीन आरोपियों को गोली मार दी थी। जी हाँ, आपको तो याद ही, आपको शायद याद होगा कि 2008 में एक मामला आया था, एसिड अटैक को लेकर एक मामला आया था। उस पर भी बता दें आपको कि इस संबंध में 2008 वारंगल एसिड हमले के मामले को भी याद किया जा रहा है। सज्जनार नक्सल नेता नईमुद्दीन की हत्या में भी अपनी भूमिका के लिए जाने जाते हैं, जब सज्जनार आईजी स्पेशल इंटेलिजेंस ब्रांच में थे। यानी कि आपको बता दें 2008 में वारंगल एसिड अटैक भी चर्चा में आया था। उस दौरान सज्जनार वारंगल के एसपी थे। बता दें कि इस केस में भी तब लड़की पर एसिड फेंकने वाला वाले को एनकाउंटर में मार गिराया गया था।
आपको बता दें कि ये तब हुआ जब आरोपी एस श्रीनिवास राव ने दो दोस्तों के साथ मिलकर इंजीनियरिंग छात्रा पर एसिड फेंका था। इसके पीछे की जो वजह थी वो मैं आपको बताती हूँ। उसके पीछे की वजह थी श्रीनिवास का प्रपोजल ठुकरा देना, यानी कि श्रीनिवास का प्रपोजल ठुकराने के बाद ये घटना हुई थी और इन घटना के बाद उस समय भी जो vc sajjanar है उस समय भी चर्चा में आए थे जब उन्होंने एनकाउंटर किया था। बता दें आपको कि उस दौरान भी समाज में गुस्सा था, उस दौरान भी समाज इस बात के लिए आक्रोशित था, लेकिन जहां सज्जनार की अगुवाई में पुलिस ने तीनों आरोपियों को गिरफ्तार किया। हालांकि कुछ घंटे बाद आरोपी एनकाउंटर में मारे गए थे। यानी कि अगर हम बात करें vc सज्जनार की तो इससे पहले भी उन्होंने लड़कियों के लिए ये कदम उठाया है। खैर आ, आज जो उन्होंने कदम उठाया है वो सही है या गलत वो तो बाद में देखा जाएगा, लेकिन जिस तरह से जो सोशल मीडिया पर रिएक्ट आ रहे हैं, जिस तरह से लोगों की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं, जिस तरह से लोगों की खु, लोग खुशी जाहिर कर रहे हैं, अब इन सब में ये सही किया उन्होंने या गलत किया ये तो बाद में पता चलेगा। लेकिन इन सब में ऐसा लगता है कि vc सज्जनार जो है वो हमेशा ही महिलाओं की सुरक्षा के लिए ऐसे कदम उठाते रहे हैं, जैसे चाहे आप 2008 की बात को ले लें, चाहे अब 2019 में जो कि 6 दिसंबर को उन्होंने चार आरोपियों को इनका चार आरोपी जो है वो एनकाउंटर में मारे गए। यानी कि इन सब को अगर आप देखें तो vc सज्जनार जो है वो महिलाओं की सुरक्षा के लिए खड़े रहते हैं और उनका ये कदम काफ़ी लोगों को यहाँ काफ़ी लोग यहाँ पर उनके इस कदम का समर्थन भी कर रहे हैं। जी हाँ, बता दें आपको कि तेलंगाना में वेटनरी डॉक्टर की हत्या और सामूहिक दुष्कर्म के चारों आरोपी शुक्रवार तड़के एनकाउंटर में मार गिराए गए। अब भी साइबराबाद कमिश्नर vc सज्जनार की अगुवाई में पुलिस की एक टीम आरोपियों को लेकर घटनास्थल पर पहुंची थी। जी हाँ, बताया जा रहा है कि घटनास्थल पर पहुंची थी, वहां पर उस घटना को रिक्रिएट रिक्रिएट करवा करवाने के मुद्दे पर कहा जा रहा है वहां पर ले गई थी। आरोपी रिक्रिएशन के दौरान पुलिसकर्मियों के हथियार छीनकर भाग रहे थे। इस दौरान क्रॉस फायरिंग में चारों मारे गए। हालांकि अब इस एनकाउंटर पर भी सवाल उठने लगे हैं। जिस तरह से यहाँ पर एनकाउंटर किया गया है उसका लोग कुछ लोग इसका समर्थन कर रहे हैं तो कुछ लोग इस पर सवाल भी उठा रहे हैं। जिस तरह से बता दें आपको कि बीजेपी नेता यहाँ पर मेनका गांधी ने भी सवाल उठाया है। उन्होंने जिस तरह से कहा है कि तेलंगाना एनकाउंटर पर बीजेपी की सांसद मेनका गांधी ने कहा कि वहाँ जो हुआ वो भयानक, वो बहुत भयानक हुआ। इस देश के लिए आप लोगों को आप लोगों को ऐसे नहीं मार सकते हैं। यानी कि इसके लिए मेनका गांधी का कहना है कि आप इस कानून को अपने हाथ में नहीं ले सकते हैं। मेनका गांधी ने कहा कि वे आरोपी थे और वैसे भी कोर्ट से उन्हें फांसी की सज़ा मिलती। उन्होंने कहा कि ऐसा होने लगे तो फिर क्या फ़ायदा, क्या आ, क्या है कानून का, कानून का फ़ायदा, क्या है सिस्टम का फ़ायदा। इस तरह से मेनका गांधी का बयान सामने आया। इसके अलावा ओवैसी, असदुद्दीन ओवैसी जो है उन्होंने भी इस पर बयान दिया है। उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने कहा है हैदराबाद प्रकरण के बाद पुलिस द्वारा चार आरोपियों का एनकाउंटर किए जाने को लेकर असदुद्दीन ओवैसी का बयान सामने आया, जिसमें उन्होंने कहा कि मैं इस एनकाउंटर के खिलाफ हूं, इस मामले की मेरे पास विस्तार से जानकारी नहीं है। यानी कि जिस तरह से ये मामला सामने आया है, जब यहाँ पर हैदराबाद मामले को लेकर यहाँ पर जो हैदराबाद मामला सामने आया था तो लोगों में काफ़ी आक्रोश था, काफ़ी गुस्सा था लोगों को। इसके साथ ही आपको बता दें कि हैदराबाद में आखिर हुआ क्या था। हैदराबाद में एक पशु चिकित्सक के साथ दुष्कर्म और फिर हत्या कर देने के सभी चारों आरोपियों को सुबह पुलिस के एनकाउंटर में चारों आरोपी मारे गए पुलिस एनकाउंटर में। वहीं बता दें आपको कि पुलिस एनकाउंटर में मारे गए चारों आरोपियों की जो यहाँ पर शव है अब भी उस समय घटनास्थल पर मौजूद थी। इसके साथ ही बता दें आपको कि पुलिस इन सब में जो मृतका के पिता मृतका के पिता हैं उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने कहा कि हमने देखा कि वे मुठभेड़ में मारे गए, हम खुश हैं और लोग भी खुश हैं। मैं मुठभेड़ के लिए तेलंगाना सरकार और पुलिस का शुक्रिया अदा करता हूं। मैं हमारे साथ खड़े रहे लोगों का भी शुक्रिया अदा करता हूं। उनकी बहन ने उम्मीद जताई कि इस मुठभेड़ में से महिलाओं के खिलाफ ऐसे अपराध जो हो रहे हैं उनमें उनमें अपराध करने वालों पर डर रहेगा और कहीं ना कहीं ये जो अपराध हो रहे हैं वो थोड़ा कम हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पर यहाँ पर सवाल ये भी उठता है कि क्या उन्होंने सही किया एनकाउंटर करके या फिर गलत किया। खैर ये बात तो बाद में होगा, लेकिन आप देख रहे होंगे सोशल मीडिया पर कई लोग इसका समर्थन भी कर रहे हैं तो कई लोग इसका विरोध भी कर रहे हैं। बता दें आपको कि तेईस वर्षीय पैरा चिकित्सक छात्रा निर्भया के साथ, अगर हम निर्भया की बात की जाए तो निर्भया के साथ भी दिसंबर 2012 में सामूहिक दुष्कर्म किया गया था और कुछ दिन इलाज के बाद उसने सिंगापुर के एक अस्पताल में दम तोड़ दिया था। निर्भया के माता-पिता ने हैदराबाद की महिला से दुष्कर्म और उसकी हत्या के आरोपियों को के मारे जाने पर खुशी जताई है। यानी कि आपको निर्भया केस भी यहाँ पर याद होगा, जब निर्भया केस को लेकर बात होती है तो लोगों के रूह कांप जाते हैं। वो वो भी एक मामला था और ये भी एक मामला है। कहीं ना कहीं आज जो 2012 में हुआ था, 2019 को लेकर सभी लोग जिस तरह से एनकाउंटर किया गया है उसके लिए कहीं ना कहीं सोशल मीडिया पर आप देख रहे होंगे कि लोग खुशी भी जता रहे हैं और इसके अलावा आपको बता दें कि कुछ लोग इसका विरोध भी कर रहे हैं। खैर, आपकी क्या राय है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं और आगे तमाम जानकारी के लिए, बड़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। इसके साथ ही आपको, आप हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।